तो क्या चल रहा है दोस्तों आज किस वीडियो में मैं आप लोगो को बताने वालो है 20,000 रुपीस का गेमिंग पीसी बिल्ड तो यहाँ 20,000 रुपीस के काफी कम बजट में मैं है आज आपको एक अच्छा डीसिंट गेमिंग पीसी बिल्ड करने बताने वाले हो जिसमें आप काफी नहीं गेम्स को लाइक जीडिया फाइब और बहुत चाहिए गेम्स को काफी डीसेंट फ्रेम रेट्स में प्ल सकते हैं तो यार सभी प्रोडक्स का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तो चलो याँ शुरू करते हैं आगर बढ़ने से बहुत चैनल को सब्सक्राइब करते हो और आप देख सको हमारी वीडियो सबसे पहले तो भाई बहलते मात में आपको यह बताना चाहू हो और आगे चलके महंगी हो जाए तो आप के लिए ज्यादा बेटरी हो कि आप आफ लाइन भाई करें बागे आपको सारे प्रोडक्स का लिंग की डिस्क्रिप्शन में मिल ही जाएगा तो यहार जैसा कि हमें गेमिंग पीसी बिल्ड करने वाले हैं तो यह एक बात यह बत प्रोश्रिक्स और यहां पर तीन दूरीक अमेए तो आपका सी ब्यू CT के आप अब आपका कर बाव diese अंदर ही उसके एक प्रोश्र तो यह वही है एक ऐख चीप पे आपको मिल जाता है तो इस तरीके से आपको बहुत कम ब्यट में काफी डीसेंट साथ जीप यूँ मिल जाता है और काफी अच्छा 5 Watts की अब जो कि मैं आप कहा था कि इसी पे graphics Card भी आपका है तो इसमें आपको पहले से ही इन बिल्ड Radiant Vega 8 का graphics मिल लाते हैं इसमें कहा लिए ऐन मेघ graphics के लिए separate Hebrews पहले से ही मिलते हैं तो इसमें जो graphics का कोर काउंट है वो है आठ यहाँ पे आपको आठ कोड़ सिफ ग्राफिक के लिए मिलते हैं और चार कोर चार थ्रेड सीप्यू के लिए तो यह एक बहुत बढ़िया चीज है और इसमें आप डीसेंट तरीके से गेविंग खेल सकते हैं और काफे अच्छे फ्रेम रेट्स भी तो अराउंड एट थाउजन का यह आपको अविलेबल है आप इसे ओफलाइन सर्च कर सकते हैं तो एक तरह किसी प्रॉपर पॉर कोर फॉर्ट थ्रेड प्रोसेसर एक प्रॉपर क्वाड कोर प्रोसेसर है उसमें आपको एट कोर का ग्राफिक कार्ड भी मिल जाता है जो बह एटिंग और यह कंटेंट क्रेशन काम कर सकते हैं मैंने इसे परसनली यूज़ किया है यहर मैं सही बता रहा हूं यह बहुत बढ़िया है एंड इस प्रॉपर्सेसर नहीं मिल सकता तो यहार मदरपोर्ट के यहाँ पर आमने सेलेक किया है एसूस प्राइम एम 3D0M के सपोर करता है यह सारे राइजन प्रोसेसर को एम पूर्सौकिट टाइप का है यह चिपसेट है इसका एमडी ए320 और मैक रैम सपोर्ट करता है 32GB की DDR4 यह एम डॉट तू स्लॉट को सपोर्ट करता है यह इसमें आपको एम डॉट तू स्लॉट मिल जाता है तो यह एक तरिके से प सपोर्ट करता है तो हाँ अगर आप आपने PC में LED लगाना चाहेंगे तो आप इसमें सपोर्ट कर सकते हैं फॉल 200 के प्राइस देंज में अवे लेवल है तो यहां पे हमने रैम के लिए यूज करा है एट डेटा का 8GB DDR4 2666 मेगा हर्ट पे इसकी प्राइस हेंज है तो भी आपको पसंदो पस ट्राइगी जिए कि वह 2666 मेगा हर्ट पे मिल जाए तो इसके बाद आप कोई भी यूज करते कोड़ से रेंजिंस कोई भी पर यहां पर थोड़ा पैसे बचाने के लिए हमने 7000 की यह डेटा की रैम यूज करना जाता सही समझा यहां पर अब ब है अब यह बात में आपको बताना जाओंगा कि भाई मैंने इतनी सब्सक्राइब क्यों उसकी तो पहले बात यह एक साल की वार्टी के साथ आती है एंड अभी हम एक बहुत कम बजट में है उनली ट्वंटी थाउजड के बजट में यहां पे अगर हमने कोई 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 सब्सक्राइब कोई और एसमपेश करते तो बजट बहुत ऊपर चले जाता तो यह अगर आप और सेरी उसका ना जाएंगे तो यह मैं उसका भी लिंक आपको निचे डिस्क्रिप्शन में बट अगर हम ने यह क्यों यूज़ की है बात यह आती है अब यह पहली बात फाइ ही देने वाला है तो इस पे अगर हम अभी ज्यादा पैसा कर देंगे तो यह ज्यादा नुकसान दे हो सकता है इसलिए मैंने फॉक्सिन के संब्सक्राइब चाहिए तो कोई भी उसक्रता अगर आपका बजट अलाउग करता है तो यहां हार्ड डिस्क लिए हमने यूज़ क साथ है कैबिनेट की अब यहां पर हमने यूज़ कर रहा है चिप्रॉनेक्स का एक्स 310 बी कैबिनेट ट्रांस्पेरेंट साइट पैनल के साथ आता है एक LED फैन और सपोर्ट करता है USB 3.0 को काफी अच्छा मिट टावर गेमिंग PC के कैबिनेट है और काफी बढ़िया लुक पातरीन के बेंचमार्क्स के तो मैं आपके सामने यह थोड़े रखते ताहूं अब यहां देख सकते हैं इन सारे गेम्स पे खेले गए यह बेंचमार्क्स और काफी अच्छा गेमिंग PC है यह मैंने परसनली से यूज़ किया है मैं आपको अभी हम इसका डिसकेशन तो काफी अच्छा प्रसेसर है इसका हम अमडी का एड भी उसका सकते हैं वह भी काफी अच्छा है लेकिन हम ने इसे थोड़ा नया प्रसेसर है यह इसलिए हमने इसे ज्यादा कंशिडर करें लिए यार वीडियो रिटिंग को बहुत बड़ी आदरीके से कर देदाए को कि वा साथ अल्ट्रा सेटिंग्स पर गेम्स को नहीं किल रिजए सिंप्ली मैंने बता लिए यह अल्ट्रा के लिए नहीं बनाए आप तक जा सकते हैं बट कुछ गेम्स में वैरी हाई भी जाएगा और अल्ट्रा तो आप बिल्कुल नहीं जा पाएंगा आप को बहुत मलब बहुत सारे जुआड करने के बाद शयदा पको यह अल्ट्रा पर जा पाएं एंडिया सेम्ट्रीटीप पे और इनिटीवी पर आमांत से आप खेल लेंगे सैंट्रीटीप मैंने जादा एक्योंगिया कि है सेवन्ट्रीटीप पे आप ज्यादा बेटर तरीकी सक्वाइंटारे ती ही पड़िया है यह पीसी तो यहार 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 पहलंक होता है कि अगर आपको वीडियो पसंद आई तो यार भाई कर दो अपनी फैमिली फ्रेंड्स के साथ या शेयर करो और यार भाई सब्सक्राइब करें जहाने इयार आप 26 सब्सक्राइब को दबाद व्यास झाल झाल झाल